नमस्कार दोस्तों, EXAMgyan Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक के लिए आज बहुत ही यहाँ पे आ, हम लोग कह सकते हैं इम्पोर्टेंट और आपके खुश होने वाले अपडेट्स आयोग की तरफ से मिले हैं। ठीक है, वीडियो को पूरा आप लोग देखना। एक तो आपका वैकेंसी, आपका नोटिफिकेशन कब तक आएगा बिल्कुल आज क्लियर यहाँ पे हो चुका है। साथ ही साथ जो विवाद था, मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो विवाद था 906 पदों का, जो AGTA प्रीवियस के कोर्ट केस वाला विवाद था, जानकारी अब मिल गई है, ये आपका सॉल्व होने ही वाला है। मैं इस, इसका इसलिए आपसे कह रहा हूँ क्योंकि देखो नौ सौ इक्यानवे आपके जो गन्ना पर्यवेक्षक के पद हैं वो छोटे पद हैं, ये आपके पद थे चौंतीस सौ सतहत्तर, तो इनका विवाद अब यहाँ पे पूरी तरीके से सॉल्व कर दिया गया है। इसके बारे में भी पूरी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आपकी जो भर्ती है अब चवालीस सौ अड़सठ पदों पे, चौंतीस सौ सतहत्तर पद आपके AGTA के और गन्ना पर्यवेक्षक के नौ सौ इक्यानवे पद, इनका विज्ञापन आपको कब तक अब एक साथ देखने को मिलने वाला है, इससे रिलेटेड जो भी जानकारी यहाँ पे आज बताई गई है पूरी हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहना। साथ जो भी छात्र चैनल पर नए हों, सबसे पहले आपका बिल्कुल कर्तव्य है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। AGTA गन्ना पर्यवेक्षक से रिलेटेड जो भी अपडेट्स रहेंगे आपको सबसे पहले और टाइम टू टाइम यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों, आज आयोग में यहाँ पे आपका बताया क्या गया है। तो चौंतीस सौ सतहत्तर पदों का सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट, ठीक है, नौ सौ छः वाला जो कोर्ट केस था, आयोग में जानकारी दी गई है कि बहुत ही जल्द आपका ये जो पूरा मैटर है सुलझा लिया जाएगा। साथ ही साथ जैसा कि आरटीआई में बताया गया था गन्ना पर्यवेक्षक का कि नौ सौ इक्यानवे पदों का जो अधियाचन है वर्तमान में यूपी ट्रिपल एस सी के पास है, तो आयोग में आज यहाँ पे बताया गया है कि इनमें आपका जो कोटा रहता है, ठीक है, आपकी जो सीटें जो आवंटित होती हैं कि जनरल के लिए, अनरिजर्व के लिए इतनी सीटें हैं, ओबीसी की इतनी सीटें हैं, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस की इतनी सीटें हैं, तो इनसे रिलेटेड ये लोग तो बता रहे हैं कि कोई विवाद है। मैं जेन्युइन आपको बताऊं, कोई भी विवाद इसमें नहीं है। इनकी सिर्फ इनका जो हम लोग कह सकते हैं ना कि इनका भी मन नहीं है नोटिफिकेशन निकालने का, ये सिर्फ एक आपको कारण बता रहे हैं, ये सिर्फ आपको यहाँ पर एक बहाना बता रहे हैं। आपकी जो ये दोनों भर्तियां हैं दोस्तों 2022 के पैट के माध्यम से अब आपको देखने को मिलने वाली हैं। नौ सौ इक्यानवे पदों पर बहाना इसलिए ये बता रहा बताया जा रहा है कि कहीं आप लोग ये ना कहने लगें कि क्लियर ये आपका जो नोटिफिकेशन है आपके पास रखा है, आप इस पर विज्ञापन निकाल दो, ठीक है। तो इसमें कोई भी डिले नहीं होगा। जैसे ही सबसे पहले तो एक चीज़, जैसे ही आपका 2022 का, ठीक है, जो पैट का रिजल्ट आ जाएगा, सबसे पहले आपको ये जो बड़ा विज्ञापन है आपका चौंतीस सौ सतहत्तर पदों का AGTA का और नौ सौ इक्यानवे पदों का गन्ना पर्यवेक्षक का, ये देखने को मिलने वाला है आपके, ठीक है। यहाँ पे जो टोटल पद हो जाएंगे चवालीस सौ अड़सठ पद आपके जो हैं यहाँ पे, इन पे आपका एक साथ विज्ञापन इस बार देखने को मिलेगा। आपका गन्ना पर्यवेक्षक का साथ ही साथ AGTA का एक साथ ही विज्ञापन आएगा। और जो एलिजिबिलिटी थी, देखो इसमें आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपसे जो पोस्ट प्रेफरेंस है, ठीक है, पोस्ट प्रेफरेंस के माध्यम से आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा कि आपको गन्ना पर्यवेक्षक की जॉब करनी है या फिर AGTA की आपको जॉब करनी है। फिर आपकी रैंक के अकॉर्डिंग इसमें आपकी जो जॉब है आपको प्रोवाइड की जाएगी। अगर आपके नंबर अच्छे होंगे, आप जो भी इसमें पोस्ट फिल करेंगे अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, आपकी रैंक के अनुसार, आपके नंबर के अनुसार आपको पोस्ट प्रोवाइड की जाएगी। क्लियर है? नोटिफिकेशन के बारे में हम लोग अगर इसकी बात कर लें कि ये जो नोटिफिकेशन है ये आपको कब तक देखने को मिलेगा, तो देखो 2022 के जो पेट का रिजल्ट है, मैंने पहले ही आपको बताया था कि जनवरी 2023 में आपको देखने को मिलेगा। जनवरी की स्टार्टिंग में ही ये देखने को आपको मिल जाएगा। तो आपका जो नोटिफिकेशन है, हम लोग फरवरी मिड तक अब मान सकते हैं कि फरवरी, ठीक है, और मार्च स्टार्टिंग मैक्सिमम, क्लियर है, मार्च स्टार्टिंग, अगर आयोग किसी भी कारण से इसमें डिले करता है तो मार्च स्टार्टिंग तक आपका AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक के ये जो चवालीस सौ प्लस पद हैं, ठीक है, इन पे आपका जो विज्ञापन है देखने को आपको मिल जाएगा। अब एट द एंड एक और चीज़, जो बीएससी वाला और जो आपका आ, बाकी जो आपका एलाइट वाला मैटर है कि गन्ना पर्यवेक्षक में तो एलाइट जो संशोधन हुआ है उसमें मांगा नहीं जाता है, तो तभी इसमें पोस्ट प्रेफरेंस आप जो भरेंगे उसके माध्यम से ही आपको जो आपकी पोस्ट है डीबी में, ठीक है, वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। आप फॉर्म डालते टाइम चाहे आप सिर्फ बीएससी एजी के हों या फिर आप एलाइड वाले कैंडिडेट हों, सभी लोग इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। एक और चीज़ है इसमें, हो सकता है, ठीक है, हो सकता है कि अभी भी गन्ना पर्यवेक्षक में अलग से आपकी जो ट्रिपल सी है उसको मांगा जाए, तो ये भी आपका डीबी में ही सॉल्व होगा। जिन लोगों के पास डीबी के समय वैलिड ट्रिपल सी होगी आपके फॉर्म आने से पहले कि उनको गन्ना पर्यवेक्षक अगर वो चॉइस फिल करेंगे तो मिल जाएगा। जिनके पास गन्ना ट्रिपल सी नहीं होगी वो लोग सिर्फ AGTA का यहाँ पे जो फॉर्म है वो सिर्फ आ, मतलब कि AGTA अपनी जो पोस्ट है उसके लिए प्रेफरेंस दे पाएंगे। क्लियर है इतना? नोटिफिकेशन मैंने बता दिया, फरवरी लास्ट और मार्च स्टार्टिंग तक यूपी ट्रिपल एस सी का ये जो आपको, ठीक है, AGTA चौंतीस सौ सतहत्तर पदों का, साथ ही साथ गन्ना पर्यवेक्षक नौ सौ इक्यानवे पदों का जो नोटिफिकेशन है आपको देखने को मिल जाएगा। और आयोग द्वारा द्वारा पूरा प्रयास किया जाएगा कि आपका ये जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आयोग द्वारा निकाला जाए। यहाँ पे यही कहा गया है कि सबसे पहले पूरा प्रयास किया जाएगा कि आपका AGTA वाला और गन्ना पर्यवेक्षक वाला कंबाइंड नोटिफिकेशन निकाला जाए। बिल्कुल इस उम्मीद में मत रहना कि गन्ना का अभी नोटिफिकेशन निकलेगा, ना ही इसमें कोई प्रॉब्लम है। मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी से एक चीज़ बता रहा हूँ, सिर्फ यहाँ जो आपका पोस्ट का बताया जा रहा है कि आपके जो अनरिजर्व की जो पोस्ट हैं इनमें संख्या कुछ आगे पीछे है, सिर्फ ये बहाना है आपका, सिर्फ इसलिए कहा जा रहा है ताकि आप नोटिफिकेशन की मांग ना करने लगो कि जो पेट की वैलिडिटी बढ़ी है, ठीक है, उससे हमारा नोटिफिकेशन निकाल दो। इनका पूरा मन है बाईस के पेट से नोटिफिकेशन निकालने का, वरना ये जो नौ सौ छः वाला कोर्ट का आपका ये मामला था पहले ही इनके द्वारा सॉल्व पूरा कर लिया जाता। चूँकि ये आपके चवालीस सौ प्लस पद पे एक बड़ा नोटिफिकेशन आना है और आगामी आपका लोकसभा चुनाव भी है, ठीक है, उसको देखते हुए ही आपकी ये जो भर्ती है जहाँ तक है सबसे पहले यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा आपकी निकाली जाएगी और डिले भी आपके इसी के कारण हो रहा है। इसमें क्लियर है। तो अब एट द एंड एक बात आती है कि भर्ती का देखो नोटिफिकेशन है जो वो आना ही आना है अब बाईस के पैट से, ठीक है। भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो आपका बाईस के पैट से आना ही आना है। बात सिर्फ इतनी रहती है कि जब ये आपका फरवरी में नोटिफिकेशन आएगा तो आप क्या अभी प्रिपेयर हो, आप क्या इस पेपर के लिए प्रिपेयर हो कि आप इसमें अपनी चवालीस सौ सीटों में से एक सीट को अपना इंश्योर कर सको, ठीक है। तो जो इसकी तैयारी है, जो इसकी प्रिपरेशन है, आपको आज से ही स्टार्ट करनी है। अब देखो इसमें एक और चीज़ है, जो लोग सोच रहे थे कि मेरे पेट में बीस नंबर है, मेरे पेट में तीस नंबर है, मुझे CANE SUPERVISOR में बैठने का मौका नहीं मिलेगा, यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा आज बता दिया गया है कि आपका इसमें एक साथ फॉर्म आएगा, टीए का भी और आपका केन का भी, ठीक है। तो ये टोटल चवालीस सौ पोस्टें हो गई और यूपी ट्रिपल एस सी तीस गुना आपके कैंडिडेट बुलाता है, तो आपका एक लाख पार कैंडिडेट ये हो गए हैं, एक एक कैंडिडेट, ठीक है। जैसे आपके ए एन एम में बुलाया गया था, ए एन एम में तो बीस गुना बच्चे ही नहीं मिले थे। जिस प्रकार से ए एन एम में सभी अभ्यर्थियों को मेंस के लिए बुला लिया गया था, उसी प्रकार से आपकी इस परीक्षा में जितने भी कैंडिडेट पॉजिटिव में हैं, ठीक है, जितने भी कैंडिडेट पॉजिटिव में हैं सभी को मेंस के लिए जो मुख्य परीक्षा है, ठीक है, मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। मैंने स्कोर पहले ही आपको बता दिया था जीरो पॉइंट टू फाइव। अब यही स्कोर आपका CANE SUPERVISOR के लिए भी है, ठीक है, यही स्कोर आपका CANE SUPERVISOR के लिए भी है। चाहे आप AGTA की तैयारी कर रहे हो, चाहे CANE SUPERVISOR की तैयारी कर रहे हो, अगर आपका पॉजिटिव में सबसे जो कम स्कोर होता है जीरो पॉइंट टू फाइव, इस इतना या फिर इससे अधिक स्कोर है पीईटी 2022 में जो आपने आंसर की मिला है उसके अकॉर्डिंग, तो मेंस में आपको कॉल ज़रूर आएगी। मेंस के लिए आपको कॉल ज़रूर आएगी, आप मेंस में बैठेंगे, इतनी गारंटी मेरी है, क्योंकि चवालीस सौ प्लस बहुत पोस्टें होती हैं और यूपी ट्रिपल एस सी तीस गुना बच्चे यहाँ पे बुलाता है, ये है। और देखो आपको अब आज से ही अपनी जो तैयारी है वो स्टार्ट करनी है, वरना आपकी जो सीट है दूसरा बच्चा तैयारी करके ले जाएगा। बेस्ट अपनी प्रिपरेशन दो, आपके जो सब्जेक्ट हैं, देखो एक तो सिलेबस भी है आपका, जो प्रीवियस सिलेबस था ये चेंज इसमें नहीं होने वाला है, तो जो भी आपका सिलेबस ये था इसके अकॉर्डिंग पूरा अपना जी जान लगा दो। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं, मैं, मैं इसमें ऐड कर हम लोग पिछले एक साल से इसकी तैयारी करवा रहे हैं, ठीक है। एक साल से हम लोग अपने चार पेड WhatsApp ग्रुप में इसकी तैयारी करवा रहे हैं और अब एक पेड जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वो भी स्टार्ट कर दिया गया है। जो भी साथी बेस्ट तरीके से AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक एग्जाम की तैयारी करना चाहें, बहुत ही छोटे सी फीस में आप हमारे पेड ग्रुप को, साथ ही साथ पेड ग्रुप में आपको जो कंप्लीट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग नोट्स हैं ये भी हम लोग PDF के फॉर्म में प्रोवाइड करते हैं। जो आपके प्रीवियस के पेपर हैं ये भी प्रोवाइड करते हैं। बहुत छोटी इसकी फ़ीस है, ठीक है। ये हमारा WhatsApp नंबर दिया गया है चौरानवे पाँच सौ दस सत्तर आठ सौ उनतालीस, आपको इस पर मैसेज करना है WhatsApp पे। साथ ही साथ नोट्स की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, वहाँ से भी जाके आप डायरेक्ट नोट्स को परचेज़ कर सकते हैं। फ़ीस बहुत ही छोटी सी हम लोगों ने रखी है, एक सौ साठ रुपये कंप्लीट जो आपका सिलेबस है AGTA गन्ना पर्यवेक्षक का, इसके नोट्स की फ़ीस है। इसमें आपको प्रीवियस पेपर भी मिलेंगे, आपकी मैथ, आपकी Hindi, static G K, U P G K, reasoning, सभी PDFs आपको इसमें प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो बेस्ट तरीके से जो लोग तैयारी करना चाहें AGTA और गन्ना पर्यवेक्षक की, अब इस ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं। बहुत ही छोटी सी फीस रखी गई है, इसको बहुत ही जल्द हम लोग बढ़ाने भी वाले हैं, ठीक है। अभी जो लोग इसको ज्वाइन करेंगे सिर्फ आपको एक सौ साठ रुपये यहाँ पे पे करना है और बेस्ट तरीके से फिर आपको अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट यहाँ पे करना है। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। क्लासेस हम लोग बहुत ही जल्द आपकी यूट्यूब पे भी स्टार्ट करेंगे और जो लोग ग्रुप में जुड़ना चाहें मैंने उससे रिलेटेड जानकारी आपको दे ही दी। एक बार यहाँ पे फिर से आपको नंबर लिखे दे रहा हूँ मैं, ठीक है। ये हमारा WhatsApp नंबर दिया गया है, आपको इस पर WhatsApp पे मैसेज करना है नोट्स के डेमो और उससे रिलेटेड डिटेल्स के लिए, ठीक है। पूरी जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी। जो लोग बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करना चाहें इसमें जुड़ के बहुत ही छोटी फीस में। इसके अलावा देखो आपको कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा, हम लोग जो आपको PDF प्रोवाइड करेंगे आप उसका डेमो चेक कर लेना। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग और UPSSSC के पैटर्न के according one of the best सब कुछ इसमें कवर किया गया है। उसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, पूरा जो आपका उसमें कवर है उतना ही पढ़ लोगे तो आराम से आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।